हेलो गाइस, वेलकम बैक। और आज के इस वीडियो में हम तीन टॉपिक डिस्कस करेंगे, RSA crypto system, digital signature और hash function, जो कि इसी से रिलेटेड जुड़ता हुआ एक टॉपिक है digital signature से। So let's start with the RSA crypto system. तो RSA crypto system जो आपका होता है ये बेसिकली आपका एक इंट्रोडक्शन टॉपिक है। इससे रिलेटेड जो है जस्ट आपको नॉलेज होनी चाहिए। इसके अंदर ज़्यादा कुछ ऐसे कॉन्सेप्ट्स नहीं हैं जैसे encryption डिक्रिप्शन के कॉन्सेप्ट में थे। सो ये जस्ट आपका जो है एक इंट्रोडक्टरी सिस्टम है कि आपका cryptography का जो कॉन्सेप्ट है वो काम कैसे करता है और उसमें कौन-कौन से कॉन्सेप्ट यूज़ होते हैं, इसमें सिर्फ जो है उसी का इंट्रोडक्शन है। तो RSA जो कि इसकी एब्रीवेशन है, ये तीन साइंटिस्ट के नेम पे है, रिवेस्ट, शेमिर और एडलमैन। ये तीन साइंटिस्ट के नेम पे जो है RSA crypto system के टॉपिक को डिज़ाइन किया गया है। ये जो है बेसिकली आपका जो public key crypto system या फिर public key cryptography जो हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था, उसी के अंदर जो है इस RSA crypto system के कॉन्सेप्ट का यूज़ किया जाता है, जो कि सिक्योर डेटा ट्रांसमिशन के लिए यूज़ होता है। मेजरली सेफ्टी पर्पस के लिए हमारे डेटा की security को मेंटेन करने के लिए हम cryptography का यूज़ करते हैं और उसी का जो है crypto system जो है हमारा एक सिस्टम है जो कि cryptography के कॉन्सेप्ट को जो है क्रिएट करता है या फिर डिज़ाइन करता है। तो जो हमारा crypto system है ये हमारा इनिशियल सिस्टम होता है जो कि मोस्टली जो है आज के टाइम पे यूज़ किया जा रहा है टू सिक्योर द डेटा। और इसको जो है तीन स्कॉलर्स ने या फिर हम मैं बोल सकता हूँ साइंटिस्ट ने जो है डिस्कवर किया था, रोन रिवेस्ट, एडी शेमीर और लेन एडलमैन। और इन्हीं के नाम पे जो है इस crypto system को जो है रीनेम किया गया RSA crypto system के नेम से। तो जो RSA crypto system है, इस सिस्टम के अंदर बेसिकली आपकी चार टर्म्स आती है। की पेयर, की पेयर के अंदर हमने दो कीज डिस्कस की थी प्रीवियस वीडियो में, public key cryptography और private key. ये दो कीज जो है इस crypto system के अंदर आती है और दो हमारे प्रोसेस आते हैं सेकेंडली encryption डिक्रिप्शन के एल्गोरिथम्स, जो कि मैं प्रीवियस वीडियो में डिस्कस कर चुका हूं, जिसका लिंक आपको डिस्क्रिप्शन में मिल जाएगा। और हमारा आज का सेकेंड टॉपिक रहने वाला है digital signature. Digital signature और hash function ये दोनों जो है एक दूसरे से को रिलेटेड टॉपिक है और इसीलिए जो है इसी वीडियो के अंदर मैं जो है इन दोनों टॉपिक्स को डिस्कस करूंगा। तो जो digital signature है वो बेसिकली आपकी एक मैथमेटिकल स्कीम है जो कि हमारी डिजिटल मैसेजेस जो भी होते हैं, जैसे कि डिजिटल डॉक्यूमेंट्स या फिर डिजिटल ई सर्टिफिकेट्स जिन्हें हम बोलते हैं, उन मैसेजेस की जो है ऑथेंटिसिटी, उनकी ऑथराइजेशन को मेंटेन करने के लिए जो है digital signature का यूज़ किया जाता है। और जो हमारा वैलिड digital signature होगा उसके अंदर जो भी इंफॉर्मेशन वो स्टोर करेगा वो बेसिकली हैश एल्गोरिथम से इंटीग्रेटेड वो वैल्यूज़ होती है और वो इंश्योर करती है कि जो भी उस digital signature के थ्रू जो डॉक्यूमेंट के अंदर वो सिग्नेचर यूज़ किया गया है, उसके अंदर जो भी डेटा है, उसको कोई भी जो है ऑल्टर ना कर पाए। ऑल्टर करने का मतलब है मॉडिफाई ना कर पाए और जो भी सेंडर ने एक ऑथेंटिकेटेड मैसेज सेंड किया है, वो जो है रिसीवर के पास ईजिली पहुँच जाए विदाउट एनी मॉडिफिकेशन, जिसे मैं यहाँ पे बोल रहा हूँ नॉन रिप्यूडिएशन। नॉन रिप्यूडिएशन का मतलब है कि सेंडर ने जो भी मैसेज सेंड किया है वो एग्जैक्टली सेम मैसेज जो है हमारे रिसीवर के पास पहुँचे, बीच में जो है उसके पास during the transmission of message कोई भी अटैक ऐसा ना हो जिससे डेटा को मॉडिफाई किया जा सके या फिर जिससे जो है डेटा को ब्रीच किया जा सके। और इसे जो है हम ऑथेंटिकेशन फैक्टर भी बोलते हैं। इसीलिए digital signature जो है हमारे मैक्सिमम जितने भी करंट टाइम पे जो है digital certificates, digital डॉक्यूमेंट्स हम यूज़ करते हैं, उनके अंदर जो है ऑथराइज्ड ऑर्गेनाइजेशन जो है digital signature का यूज़ करती है, जिससे जो है उस डॉक्यूमेंट की वेरिफिकेशन और ऑथेंटिसिटी जो है चेक की जाती है। और यही चीज़ यहाँ पे मेंशन है कि जो digital signature है वो ऑथेंटिक होना चाहिए, अनफॉल्सिफिएबल होना चाहिए। अनफॉल्सिफिएबल का मीनिंग है जो भी हमने digital signature का यूज़ किया है वो जो है हमारा एक तरीके से कॉपीराइट फ्री होना चाहिए। मींस जैसे हमारे बहुत सारे डॉक्यूमेंट्स, बहुत सारा जो कंटेंट होता है उसके अंदर कॉपीराइट होता है, मींस वो जो कंटेंट है वो किसी और ने उसके जो राइट्स है वो गैदर कर रखे हैं, बट वो चीज़ जो है हमारी digital signature में नहीं होनी चाहिए। हर एक ऑर्गेनाइजेशन का या फिर हर एक इंडिविजुअल का जो digital signature होता है वो हमारा कॉपीराइट फ्री होना चाहिए, ट्रेडमार्क फ्री होना चाहिए और जो digital signature है हमारा वो नॉन रीयूजेबल होना चाहिए। नॉन रीयूजेबल का मीनिंग है कि अगर एक ऑर्गेनाइजेशन किसी digital signature को यूज़ कर रही है तो कोई दूसरी ऑर्गेनाइजेशन या कोई दूसरा इंडिविजुअल पर्सन उस digital signature को यूज़ नहीं कर सकता। और जब ये सारी प्रॉपर्टीज जो है authenticity, unfalsifiable, non reusable, unalterable, ये सारी प्रॉपर्टीज जब गैदर हो जाती है तब जो है हमारे digital signature की ऑथेंटिसिटी या फिर जिसे हम वेरिफिकेशन बोलते हैं वो कम्प्लीटली वेरीफाई हो जाती है। और जो हमारा इंटीग्रेशन ऑफ इंफॉर्मेशन का कॉन्सेप्ट है जो कि digital signature स्टोर करके रखता है वो जो है हमारा कम्प्लीटली जो है वो सक्सेसफुली एग्जीक्यूट होता है और जो digital signature है वो हमारी इंफॉर्मेशन को वेरीफाई करने में या फिर सिक्योर करने में हेल्प करता है with the help of hash algorithm. अब हैश एल्गोरिथम क्या है वो जो है मैं आपको इस डायग्राम की हेल्प से, इस पिक्चर की हेल्प से समझाऊंगा। तो आप देख सकते हैं यहाँ पे दो कॉन्सेप्ट है, एक है साइनिंग का और एक है वेरिफिकेशन का। जैसे हमने encryption और डिक्रिप्शन का प्रोसेस किया था, सेम digital signature में भी आप मान सकते हैं कि जो हमारी साइनिंग है उसे हम encryption बोलेंगे और जो वेरिफिकेशन है उसे हम डिक्रिप्शन बोलेंगे।
अब आप देख सकते हैं जो भी हमारा डेटा है उसको hash function की हेल्प से जो है यहाँ पे कोड कर दिया गया। प्रीवियस वीडियो में मैंने आपको बताया था जहाँ पे encryption उसका मतलब है कोडिंग, जहाँ पे डिक्रिप्शन उसका मतलब आपका डीकोडिंग। hash function की हेल्प से जो आपका डेटा था उसको कोड कर दिया गया बाइनरी फॉर्म में, और फिर जो उस बाइनरी फॉर्म में जो डेटा कन्वर्ट हुआ है उसको जो है एक private key की हेल्प से जो है इनक्रिप्ट किया गया with the help of hash algorithm, और वो जो हमारा बाइनरी फॉर्म में जो डेटा था वो अब एक सिग्नेचर की फॉर्म में कन्वर्ट हो गया, जो कि यहाँ पे आप देख सकते हैं एक सर्टिफिकेट के अंदर, जिसे मैं ई सर्टिफिकेट बोलता हूँ, इलेक्ट्रॉनिक सर्टिफिकेट, जो कि वेरीफाइड होता है हमारा digital signature से, और बाद में जो है उस सिग्नेचर को जो कि वेरीफाइड है hash function की हेल्प से digital signature की फॉर्म में वो क्रिएट हुआ है, वो बाद में जो है डिजिटली साइन कर दिया जाता है डॉक्यूमेंट्स के ऊपर, किसी भी pdf के ऊपर, किसी भी ऑथराइज्ड डॉक्यूमेंट के ऊपर। और जब इसी चीज़ को वेरिफिकेशन की बात आती है तो ये जो डिजिटली साइन डेटा है या फिर जो भी डॉक्यूमेंट है जहाँ पे digital signature का यूज़ किया गया है, उसको जो है दो फॉर्म में फिर जो है ब्रेक किया जाता है। पहला डेटा की फॉर्म में ब्रेक किया जाता है, दूसरा बाइनरी फॉर्म में जो है उसे ब्रेक किया जाता है। जब वो जो digital signature बाइनरी फॉर्म में ब्रेक हो जाता है उसको फिर जो है डिक्रिप्शन का प्रोसेस यहाँ पे यूज़ होता है, डिकोडिंग का, जिसके अंदर जो हमारा डिकोडेड बाइनरी फॉर्म में जो डेटा था वो बाद में जो है हमारा सिग्नेचर की फॉर्म में या फिर एक्चुअल डेटा की फॉर्म में जो है कन्वर्ट हो जाता है। इसीलिए यहाँ पे दोनों हैश की वैल्यू जो है आप देखेंगे इक्वल है, बिकॉज जो हमारी hash function की डेटा की वैल्यू होगी वही हमारी hash function की जो है बाइनरी डेटा की वैल्यू होगी। और जब हमारी ये दोनों हैश की वैल्यू इक्वल हो जाएंगी तो हमारा सिग्नेचर जो है वैलिड होगा, और इससे जो आप वेरिफिकेशन कर सकते हैं कि आपका जो digital signature है वो वेरीफाइड है एक पर्टिकुलर ऑर्गेनाइजेशन के साथ या फिर एक ऑथराइज्ड इंडिविजुअल के साथ। और ये जो हैश एल्गोरिथम की हम बात कर रहे हैं इसके अंदर एक hash function यूज़ होता है जो कि क्रिप्टोग्राफिक hash function के नाम से भी जाना जाता है, सी एच एफ। ये जो है एक मैथमेटिकल एल्गोरिदम है जो कि आपके डेटा को जो है मैप करती है आर्बिट्रेरी साइज की फॉर्म में, जिसे हम बोलते हैं मैसेज, कि आपके मैसेज को जो है वो एल्गोरिदम मैप करती है किसके अंदर, a bit of array of fix size. एक एरे की फॉर्म में जो है वो वैल्यू को कन्वर्ट करती है। एरे आपका एक जनरल डेटा स्ट्रक्चर्स है जो कि वैल्यू को स्टोर करता है। अब हैश वैल्यू, हैश और मैसेज डाइजेस्ट, ये तीन इसके एब्रीवेशन है जो कि हम hash function के अंदर यूज़ करते हैं। अब ये जो है हमारा वन वे फंक्शन है। वन वे फंक्शन का मीनिंग है आपका डेटा जो है वो बाइनरी फॉर्म में कन्वर्ट होगा और प्रैक्टिकली उसको इन्वर्ट करना बहुत ही ज़्यादा डिफिकल्ट है, जो कि हैकर के लिए एक बहुत ही बड़ा चैलेंज है कि वो डेटा को स्टील कर सके या फिर डेटा को ब्रीच कर सके।
अब ये इन्वर्ट आपका जब भी हो सकता है जब आपके पास private key होगी उस डेटा को डिक्रिप्ट करने के लिए। अब इसके अंदर जो हमारा hash function है वो ब्रूट फोर्स एक एल्गोरिदम होती है, उसका जो है यूज़ करता है पॉसिबल इनपुट्स को एक्सट्रैक्ट आउट करने के लिए और मैच को प्रोड्यूस करने के लिए। मैच को प्रोड्यूस करने का मतलब है, आप इस पिक्चर में देखेंगे यहाँ पे जो हमारे दो हैश वैल्यू क्रिएट हुई हैं, इन दोनों को जो है हम बोलेंगे यहाँ पे हमारा मैच। अब ये मैच जब भी होंगी जब हमारा डेटा और digital signature की दोनों की जो बाइनरी डेटा है या फिर जो भी हमारा क्रिप्टोग्राफिक हैश एल्गोरिथम से डेटा प्रोड्यूस हुआ है वो दोनों वैल्यू इक्वल होगी, तभी जो है ये मैच को प्रोड्यूस करेगा। अदरवाइज जो है हमारा hash function जो है वेरीफाई नहीं होगा और हमारी हैश वैल्यू जो है डेटा के लिए और digital signature के लिए जो है डिफरेंट आएगी। अब क्रिप्टोग्राफिक hash function जो है ये हमारा एक डिजिटल या फिर मैं बोल सकता हूँ बेसिक टूल है मॉडर्न cryptography का, बिकॉज ये जो है आपको जो है मैप करता है आपके डेटा को hash function के साथ, जिससे जो है आपका डेटा जो है नॉर्मल डेटा की बजाय इनक्रिप्ट होके जो है कुछ वैल्यूज़ में कन्वर्ट हो जाता है। और hash function की जो है हमारी कुछ मेन प्रॉपर्टीज़ हैं इनको यूज़ करते समय। अब ये जो भी हमारा hash function हम किसी भी डेटा पे अप्लाई करेंगे वो जो है आपका आउटपुट जो है वो कुछ फिक्स लेंथ का आउटपुट देगा। मीन्स जैसे आप देख सकते हैं यहाँ पे जो भी हमारा ये डेटा था उसको जो है एक fix length of binary numbers में जो है इसने कन्वर्ट कर दिया। तो ये हमारी पहली प्रॉपर्टी है कि हमारा जो hash function है वो किसी भी डेटा को अगर कन्वर्ट करता है डिजिटली तो वो जो है हमारी फिक्स लेंथ का जो है आउटपुट आपको प्रोवाइड करेगा। अब ये मैं इसके इंट्रोडक्शन में भी बता चुका हूँ कि ये वन वे होता है। वन वे का मीनिंग है अगर आपने किसी डेटा को जो है hash function की हेल्प से जो है बाइनरी फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया या फिर इंक्रिप्टेड फॉर्म में कन्वर्ट कर दिया तो आप जो है उसको वापस से डीक्रिप्ट नहीं कर सकते जब तक आपके पास private key नहीं होगी। तो इसीलिए जो है हमारा कंप्यूटेशनली जो है hash function हमारा वन वे होता है। और इसका एक जनरल यहाँ पे डिनोट करने का, प्रेजेंट करने का मेथड है hash function का, capital H of X is equal to H. अब थर्ड इसकी प्रॉपर्टी आती है हमारी कोलिजन फ्री। कोलिजन फ्री जो है हमारा hash function होना चाहिए, बिकॉज अगर आपने एक ऑर्गेनाइजेशन में दो digital signature आपने क्रिएट किए, वेरीफाई किए, तो उन दोनों का जो इनपुट है उनका सेम आउटपुट नहीं होना चाहिए, वरना जो है आपका digital signature का मिसयूज जो है इजीली हो सकता है। अब ये जो है हमारा डिटर्मिनिस्टिक होना चाहिए। डिटर्मिनिस्टिक का मीनिंग है कि उसके अंदर जो है जो भी हमारा मैसेज है, जो भी हमारा सिग्नेचर है, वो हमारी सेम हैश वैल्यू को डिनोट करना चाहिए। जैसा कि हम इस इमेज में देख चुके हैं कि हमारे डेटा की और हमारे सिग्नेचर की बाइनरी वैल्यू की जो हैश वैल्यू है वो दोनों इक्वल हैं। और लास्ट जो है ये हमारा क्विक होना चाहिए। क्विक का मीनिंग है कि फास्ट होना चाहिए। जब भी हम हैश वैल्यू को कंप्यूट करें या फिर हम digital signature को वेरीफाई करें तो उसके अंदर जो हमारा digital signature है वो क्विकली वेरीफाई हो जाना चाहिए और हमारी हैश वैल्यू जो है hash function की हेल्प से, हैश एल्गोरिथम की हेल्प से जो है ईजिली आइडेंटिफाई और वेरीफाई हो सके। अभी आप यहाँ पे किसकी इमेज देख सकते हैं कि यहाँ पे सेंटर में जो है क्रिप्टोग्राफिक hash function या मैं बोलूँगा क्रिप्टोग्राफिक हैश एल्गोरिथम जो है इम्प्लीमेंट की गई है, जो कि जो भी हमारा इनपुट आ रहा है उसको जो है इनक्रिप्ट करके जो है डाइजेस्ट कर रही है हमारे hash function की हेल्प से। अब आप देखेंगे कि यहाँ पे एक नॉर्मल इनपुट है फोक्स एफ ओ एक्स, उसको जो है जब हमने इनक्रिप्ट किया तो कुछ ऐसे नंबर्स में कन्वर्ट हो गया कि अब हैकर अगर इस डेटा को जो है अपने पास स्टील भी कर लेता, अपने पास स्टोर भी कर लेता है, तो वो इसको डिक्रिप्ट नहीं कर पाएगा। तो इस तरीके से आप देख सकते हैं यहाँ पे बहुत सारे यहाँ पे इनपुट एग्जाम्पल हैं जिसको जो है क्रिप्टोग्राफिक hash function जो है हमारा डाइजेस्ट कर रहा है इनक्रिप्ट करने के बाद। और इसीलिए जो है हमारा cryptography का जो कॉन्सेप्ट है हमारी computer security के अंदर, हमारी Network security के अंदर बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। बिकॉज जब से cryptography या फिर crypto system इंट्रोड्यूस हुआ है हमारे डिजिटल वर्ल्ड के अंदर, मॉडर्न computer system के अंदर, हमारा जो डेटा है वो बहुत ही ज़्यादा सिक्योर हो गया है और बहुत ही ज़्यादा जो अटैक्स होते थे पहले हमारे डेटा को स्टील करने के लिए वो अब जो है हमारे बहुत ही कम हो गए हैं। तो ये जो है हमारी इंपॉर्टेंस है crypto system की, cryptography की और hash function की हमारे मॉडर्न डिजिटल वर्ल्ड के अंदर। Thank you.